हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आपका फिर से Mammal Bonsai में स्वागत करता हूं। आज हम कुछ किकर के सीड्स को ग्रो करेंगे। तो कल मैं जब बाइक से जा रहा था तो रोड के साथ में मेरे को एक जगह कि, किकर के पेड़ के नीचे काफ़ी बीज इकट्ठे मिले। Because ऊपर पेड़ था और उसके जो जितने बीज नीचे गिरते थे वो गाड़ी के आने जाने से एक जगह इकट्ठे हो रहे थे। मैंने उनको देखा और उठा लिया। तो आज मैं उनको यहाँ पे इस पोट के अंदर लगाऊंगा और मैं एक एक बीज नहीं लगाऊंगा, यहाँ पे ढेर सारे बीज डाल दूंगा और बाद में जो एक्स्ट्रा ट्री होंगे वो यहाँ से निकाल दूंगा और जो बाकी के जो जो शेप में या जिस शेप में मेरे को वो चाहिए मैं उस शेप में सिर्फ उसको रखूँगा। तो मैंने इस पोट में पहले से ही सोइल डाल दिया है। ये सोइल यहाँ गार्डन का ही है, गार्डन का सोइल है। और जो ऊपर जो है वो यहाँ गार्डन में ऊपर जो बड़े पेड़ हैं उनकी पत्तियाँ क्या होता है जब बारिश आती है तो एक जगह इकट्ठी हो जाती हैं और एक जगह इकट्ठी होकर जो पानी में रहने से गल सड़ के ऑटोमेटिक एक अच्छा सा जो कंपोस्ट टाइप में बन जाती है। तो वो मैं यूज़ कर रहा हूँ जो ऊपर की परत है वो, ताकि मॉइस्चराइजिंग बना रहे इसके अंदर। तो मैं आपको सीड्स दिखाता हूँ। ये देखिए, ये सारे सीड्स उसके हैं। मैं ये काफ़ी लेके आया था। हम इनको एक एक ना करने के बजाय जैसे हम खेत में बाजरा या गेहूं उगाते हैं, मैं वैसे इसको छिड़क के डाल दूंगा और ये एकदम सही सारे एज ए फॉरेस्ट निकलेंगे सभी जगह से। तो जो अनवांटेड जगह पे जो होंगे उनको हम बाद में निकाल के कहीं और शिफ्ट कर देंगे और जैसे हमको जिस शेप में हमको ट्री इस पे चाहिएगा वो हम रख लेंगे। तो उसके लिए ये जो ऊपर का सोइल है ये थोड़ा लूज़ होना ज़रूरी है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको इसके ऊपर डाल के जैसे ऐसे, जिसको हम शायद आपने सुना हो पौध लगाना, सीडलिंग, वैसे तो एक तरह से पौध लगाने जैसा ही है। काफ़ी बीज डाल दूंगा।
इसमें से कुछ ट्री को मैं इसी में ग्रो करूँगा और बाकियों को निकाल के बस इसको अब ऊपर से हाथ से ऐसे धीरे से हम हिला देंगे ताकि ये अच्छे से मिले। अब इसके ऊपर मैं एक हल्की सी मिट्टी की परत और डाल दूंगा ताकि बीज ऊपर ना रहे और हल्की सी परत से ये ढक जाए। अब इसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ वाटरिंग करनी है डेली। जब ये ग्रो स्टार्ट हो जाएंगे तब मैं इसकी वीडियो दोबारा बना के आपको अपडेट दिखाऊंगा इसकी। इस इन सीड्स का अभी टाइम है, ये यहाँ पे पास में जंगल है तो वहाँ पे बारिश होते ही इतने काफ़ी उगाते हैं, इसलिए मैंने सोचा इनको पोट में लगाते हैं, क्योंकि इनकी जो रूट्स होती है ना वो काफ़ी लंबी चली जाती है नीचे। अगर आप इतना सा भी अगर कोई ट्री जंगल से निकालोगे तो उसकी जड़ कम से कम इतनी नीचे तक जा रही होगी। और इसकी रूट्स क्या है, सिर्फ जो मूसला जड़ जिसे बोलते हैं, जिसके के साइड में जड़ें नहीं फैलती लाइक नेवरी, उस टाइप में होती है, तो वो नीचे ही जाएगी, सीधी ऊपर नहीं जाएगी। इसलिए मैं इसको पोट में लगाऊंगा ताकि इसकी जड़ पोट के अंदर ही रहे, बाहर ना जाए। और बाद में उसको हम प्रून भी कर सकते हैं रिपोर्ट के टाइम नीचे से, या जब ये कच्ची रहती है तभी कर सकते हैं। क्योंकि लास्ट टाइम मैं कुछ ट्री लेके आया था और उनको जब मैं नर्सरी से लेके आया उसके बाद मैंने उसकी जो मेन जड़ है उसको ऊपर से काट दिया, हल्का सा ही जड़ छोड़ा था और उसको मैंने लगाया सिर्फ ये देखने के लिए कि ये ऐसे लग सकती है या नहीं। वो लग गई और वो काफ़ी बड़ी ट्री हो गई थी। लेकिन यहाँ पे क्या है, कुछ जंगली चूहे थे, उन्होंने क्या किया नीचे जाकर और उसकी पूरी जड़ को खा गए, जिससे वो पेड़ ड्राई हो गया। बट अब भी एक ट्री उनमें से बचा हुआ है मेरे पास, कभी वीडियो बनाऊंगा तब दिखाऊंगा आपको। मैं इस मौसम में चाह रहा हूँ कि काफ़ी सीड्स, काफ़ी ट्री सीड्स से तैयार करूँ, पोट के अंदर ही तैयार कर करूँगा ताकि बाद में रिपोर्ट ना करना पड़े। अब ये देखना आप, जब एक बारिश हो, अगर ये अब एक बारिश भी आ गई ना तो ये सारे एकदम से ऊपर आ जाएंगे। तो दोस्तों आप भी अगर आपके पास पास कुछ ऐसे सीड्स वगैरह आपको दिखते हैं तो आप भी उनसे ट्री लगाइए पोट में। हम इनको जो अपनी प्लास्टिक की बोतल आती है उसमें भी लगा सकते हैं काट के। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा कि प्लास्टिक बोतल से एक बोतल से हम दो पोट बना सकते हैं छोटे सीड ग्रो करने के लिए।
Because जो सिटीज़ हैं उनमें जैसे यहाँ पे जगह काफ़ी उतनी जगह नहीं होती, तो उनके लिए सबसे बेस्ट है कि प्लास्टिक की जो कोल्ड ड्रिंक्स की बोतल आती है उनको काट ले, उनको दो हिस्सों में बांट कर वो उनसे बना ले। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे मैंने काट के कुछ तैयार किए हुए हैं। जैसे कि ये बोतल ऐसे होती है पूरी, इसको एक हिस्सा इसका यहाँ से काट दें तो एक पोटी ये तैयार हो जाएगी। इसके यहाँ और यहाँ ये पांच नीचे जो पैर से दिख रहे हैं, इन पांचों में सुराख निकाल दें, सुराख निकाल दें और इसके अंदर हम मिट्टी या सॉइल डाल के उसके अंदर कोई भी सीड्स लगाएंगे और इसको आराम से रख देंगे। डेली इसमें watering करेंगे तो आपका सीड्स ग्रो होगा, तो आपको पॉट्स की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। फिर इसका जो ये ऊपर का जो इतना बड़ा हिस्सा बचता है इसको हम यहाँ से काटेंगे। इसको यहाँ से काटने के बाद ये ऐसे अलग हो जाएगा। अब इसको हम कैसे यूज करेंगे कि जो ये वाला हिस्सा है इसको हम इसमें ऐसे रख देंगे ताकि ये इसका स्टैंड बन जाएगा और ये ऐसे इसमें भी हम इसको कर सकते हैं, सीड्स को लगा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, मैं ये इसकी अपडेट आपको जब ये ग्रो स्टार्ट होगा तब दिखाता रहूँगा। मैं इसकी कुछ कुछ दिन बाद वीडियो अपडेट करके फिर आपको कंप्लीट करके दिखाऊंगा। नमस्कार दोस्तों, आज हमारे इस जो हमने सीड्स लगाए थे किक करके, उनमें से काफ़ी सीड्स ग्रो हो गए हैं। हम इसकी काउंटिंग करते हैं कितने हो गए। अभी तो बहुत सारे ग्रो करने बाकी है। अभी फ़िलहाल इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस तो ग्रो हो गए हैं। एक ये है ग्यारह, जिसमें से ये अभी पूरा नहीं हो पाया। एक ये दिख रहा आपको तेरह, तेरह ट्री है और काफ़ी ट्री अभी ग्रो करने वाले हैं। जैसे अभी कुछ सीड्स ऊपर दिखाई दे रहे हैं, एक ये रहा, एक ये रहा और एक ये देखिए, ये अब जैसे फूल के मोटा हो गए ना, ये अब कुछ टाइम पे ग्रो करने वाला है। काफ़ी सीड्स अभी साइड में पड़े हैं, ये धीरे धीरे सभी हो जाएंगे और फिर इसका लुक अच्छा आएगा। जब ये इतने बड़े हो जाएंगे तो एक गहरे फॉरेस्ट का सा लुक आएगा। मैं आपको दिखाता हूँ इसको तिरछा करके, देखिए अब आपको दिख रहे होंगे कैसे जब ये ट्रीज़ ऊपर आ जाएंगे, जब ये ट्रीज़ इतने ऊपर ऊपर आ जाएंगे तब और भी अच्छे लगेंगे।
ये जो कुछ ट्री यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, इनमें से तो जो लीव्स है, जो स्टार्टिंग लीव्स के अलावा भी न्यू लीव्स आ गए हैं और इसमें सबसे ज़्यादा है एक ये ट्री है, एक ये ट्री जो सबसे ज़्यादा बड़ा हुआ है। यहाँ पे कुछ इन जो फर्स्ट लीव्स है उन पे कुछ कीड़ों ने या कुछ इंसेक्ट है जिन्होंने इसको खा खा लिया है। ये देखिए यहाँ पे। बाकी अब बारिश का मौसम स्टार्ट हो गया है तो और भी ट्री काफ़ी ग्रो होंगे। एक शायद ये वाला भी ग्रो होगा, ये जो ऊपर आ रहा है। मैं आपको इसकी धीरे धीरे अपडेट दिखाता रहूँगा। अभी इसको दो हफ्ते हुए हैं। मैं इसको अभी फिर से वहीं रखूँगा। मैं इसको थोड़ा धूप में रख देता हूँ क्योंकि धूप में जब इस पर धूप पड़ेगी तो ये जल्दी ग्रो करेंगे। सोइल तो काफ़ी वेट है क्योंकि बारिश हो रही है, दो दिन हो गए। यहाँ पे अब बारिश का सीज़न स्टार्ट हो गया है, मानसून आ गई है। जब ये सारे ट्री उग जाएंगे तो हम जो एक्स्ट्रा ट्री होंगे, जैसे एक जगह पे ही दो ट्री लगे हुए हैं तो उनमें से एक ट्री को निकाल देंगे ताकि शेप जो है इन ट्री की लाइनिंग में आ जाए। जैसे ये दो ट्री है, इनमें से ये ट्री और ये ट्री एक जगह लगे हुए हैं तो इस ट्री को हम निकाल देंगे जब यहाँ पे एक ट्री और हो जाएगा। और फिर हम इसको इतना गहरा ही रखेंगे जैसे कि जंगल जैसा दिखे ये। फिर हमको इसको ऐसे ग्रो करेंगे। ओके दोस्तों, तो आप इसकी अपडेट देखते रहिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसकी न्यू अपडेट्स आप देख सकें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। अपना ध्यान रखिएगा और अपने bonsai का भी।